प्यारे बच्चो, क्लास 6 की साइन्स की क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है बच्चो हम पढ़ रहे थे 117 जीवो में अनकूलन ये चैप्टर हम लोगों ने कम्प्लीट कर लिया है, पढ़ लिया है और इसके अभ्यास प्रिशनों को हम हल कर रहे थे इसके पहले की वीडियो क्लास में बच्चो हम लोगों ने प्रिशन नमबर 4 तक के प्रिशन जो है, वो हल किये हुए हैं सही जोनों को मिलान करने तक की प्रिशन हम लोगों ने हल कर लिये थे आज हमें स्टार्ट करना है बच्चो प्रिशन नमबर 5 से पाच्वा प्रश्ण है हमारा अनुकूलन किसे कहते हैं मरुस्थली जीवों में अनुकूलन को समचेप में स्पर्ष्ट कीजिए तो अनुकूलन जो है इसकी परिभासा हम लोगों ने बुक में पढ़ी थी बच्चो चैप्टर पढ़ते समय हम लोगों ने पढ़ा था कि आकरती आकार रंगरूप संदचना तथा आवास समंधी लक्षडों में ऐसा परिवर्तन जो सजीवों को विसेस परियावरण में सफलता पूर्वक जीवित रहने में सहायक होता है अनुकूलन कहलाता है तो यह मरुस्थली जीव किस तरीके से अनुकूलित होते हैं तो बच्चो यह भी हम लोग पढ़ चुके हैं तो यह हम लोगों ने पढ़ा था कि मरुस्थल में रहने वाले जन्तूओं को विसेस परिस्थितियों को सामना करना पड़ता है जैसे पानी की कमी तेज धूप गरम बा तथा गद्यदार तलवे रेगिस्तान में दौणने के लिए अनुकूलित होते हैं जैसे एक्जाम्पिल के लिए उंट ठीक है और इसी प्रिकार से जो है चुकि मरुस्थली जीवोबस का पूछा गया है तो जीवबस का ही आप यहां तक लिखना है आपको अगर आगे मरुस्थली जीवो तो मरुस्थली जीवो के बारे में ही लिखेंगे अरुट SI हमें क्या लिखना है बचो इसका उत Dartmouth जो है आनुकूलन निकूलन किसे कहते हैं मरुस्थली जीवो में अनुकूलन को संचेट मिस्पिस्ट किजिए तो यह मै ने डड पैन से युजिका और ब तरिफासा लिख दीजेगा जो कि आपको बताया गया है किताब में उसी तरीक वही है आकरती आकार रंग रूप सनरचना तथा आवास संबंधी लक्षणों में ऐसा परिवर्तन जो सजीवों को विसेश पर्यावरण में सफलता पूर्वक जीवित रहने में सहाया कोता है अन मरुस्थली जीवों में अनकूलन तो तो मरुस्थली जीवों को विसेश परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है जैसे पानी की कमी तेज धूप और गरम बालू पर چलना उप्यूक्त परिस्थितियों के समाधान हे तो मरुस्थली assisting जीवों में जल संचय, खुर्दूरी तोचा, अधिक बाल, लंबे पैर तर गद्देदार तलवे रेगिस्तान में दोड़ने के लिए अनुकूलित होते हैं जैसे उट आदी तो ये इसका उत्तर हो गया, बड़ा दो बार लगेगा मात्रा उट आदी अगले प्रिशन के और बढ़ते हैं, छटवा प्रिशन है बच्चो, जली जीवों में अनुकूलन की विसेशताओं को संचेप में लिखिए, तो जली जीवों में क्या विसेशताओं होती हैं, अनुकूलन क्या कौन-कौन से होते हैं, उनको हमें संचेप में लिखना है, तो जलिये जन सरीर रहते हैं सबसे पहली बात İstanbul अगर जीर ढहरी है तो इसका मतल्य पर पारणी में रहेंगे तो उनका सरीर पारणी में रहने के लिए प्लिक होगा तो उसमें सरीर में कुछ विरश रचनाई पाया जाती है जिसके कारण उनके सरीर की सुरक्षा होती रहती है और उनको अनकूरन रहता है ताकि वो जीवित रह सके तो जो जली ये जन्तु मशली के सरीर पर जल रोधी जलक पाए जाते हैं स्वसन के लिए विसेश रचनाय होती है जैसे गिल तीक है यह गिल्स बोला जाता है उसको तै आखों पर निमेशक पटल होती है तो यह किस लिए जाली जीवों का अनकूलन है इसके साथी बच्चों सभी लक्षण मशली के जल में तैर ने भोजन की तालास तथा सौसन के प्रति अनकूलन हैं इसी प्रकार अन्य जलीयी जन्तूओं में भी अनेक प्रकार के विसेशता अपनाय पाई जाती है जिनके कराण ही जल्वें निवास कर पाते हैं तो यह हमारा जली ऐख अ प्रिष्ट में चाहिए। मेले किवल मचली और तो मिषलिय भारे में लिखना है लिखनान को तुम तर लिखनान की विखना कि बतार निविक में बैगा है इसके पाद यहां तक आप लिख सकते हैं तो इसको फेर कॉपी में लिखिए गा बच्चो पांच वे प्रिशन का उत्तर जो है वह आप इस तरीके से लिखिए गा जली जीवों में अनुकूलन की विसेश्था हैं तो कौन-कौन सी विसेश्था हैं तो इनको आप अपने पॉ के लिए विसेश रचनाएं जैसे क्लून क्लून यानि गिल होते हैं तीसरा पॉइंट तैरने के लिए इनका सरीर धारा रेखे तथा चपते पक्वाला होता है चौथा पॉइंट है इनमें गर्दन का अभाव होता है तथा आखों में निमेशक पटल होती है तो यह सभी ल है जिनके कारण जीव में निवास करते हैं यह उप्तर हो गया अगले अगले परस्ण कि और बढ़ते हैं अगला प्रक्स निव में एंखुलन को सम्षेप में अधारण सही बताइए तो उभैचर जिवों में क्या पानी में पॉता है उसको हमें बताबाना है तो बच्चोν प्रत्वी परमी रह सकते हैं इसके उधरन में बचậंग मेढक हैं अन्पूलन होता है तो मेढक के पस्ष्च पात के जो पाति जाल होते है जहां जो पीछे वाला पाऊ होता है उसमें आक जाल पाया जाता है तो तैयरता है और लंबी जो मांस पेस यहां रहती है वह कूदने में सहायक होती है तो यानि जब जमीन पर रहेगा तो इसको लिख लीजेगा बच्चो आई देखते इस पूरश्ण का उत्तर क्या लिखेंगे इसका उत्तर बच्चों लिख लीजिएगा जो बुक में दिखाया गया है वही आपको लिखना है उभैचर जीवों जैसे मेठक के पस्चपाथ जल में तैरने में तथा लंबी मांसपेसियां भूमी परकूदने में सहायता करते हैं इसके अत्रिक्त यह जल में तवचादारा तथा इस्थल पर फेपड़ों के द्वारा स्वसन करता हैं यह इसका उत्तर हो गया आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रिशन की ओर आठ्वाँ प्रिशन है बच्चो वायू वी जनतौ में अनकूलन का संशेप में वर्णन कीजिए तो बच्चो यह आठ्वाँ प्रिशन जो है हम नेक्स्ट वीडियो क्लास में हल करेंगे आज के लिए बच्चो बस ही यहां हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि बचों यह वीडियो क्लास जो है एकदम फ्री है निसुलक है तो आप भी इसका लाब लीजिए दूसरे बच्चों को भी शेयर कीजिए ताकि वह भी इसका लाब ले सके धन्यवाद बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क कर दास्मेट कर दास्मेट